ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Primary Health Care। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे health care of the community वाले चैप्टर का अगला topic, that is primary health care. ठीक, तो सबसे पहली चीज़ कि भाई Primary Health Care जो है ये टर्म कब आई, ये शब्द कब आया? तो Primary Health Care ये शब्द ना 1978 में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी अल्मा आटा में। वहाँ पे ना बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की गई थी, बहुत सारी। तो ये जो अल्मा आटा 1978 की ये सारी कॉन्फ्रेंस की जो पिक्स देख रहे हैं, इनमें बहुत सारी चीज़ें आई थी, जैसे कि हेल्थ फॉर ऑल भी आया था, लेकिन इसमें ना एक बहुत अहम चीज़ आई थी term, that was primary health care. तो Primary Health Care कब ये टर्म आई थी? ये आई थी अल्मा आटा की कॉन्फ्रेंस 1978 में जो हुई थी उसमें। तो ये आपको याद रखना है। ठीक, अब आता है इसका अहम चीज़ डेफिनेशन। तो ना PSM में कुछ चीज़ें हैं जो आपको फेल करा सकती हैं, उनमें से एक ये है definition of primary health care. भाई ये तो आपको बननी ही चाहिए, नहीं बनेगी तो फेल भी हो सकते हो वाइवा में, तो ये तो बननी चाहिए। क्या होती है Primary Health Care? जो होती है ना वो एक एसेंशियल हेल्थ केयर है, यानी कि एक ज़रूरी हेल्थ केयर है जो कि सभी को एक्सेसिबल होनी चाहिए, यानी सभी इसका इस्तेमाल कर सकें, जो कि सभी के बीच एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, यानी कि सभी इसको अपना लें बाय their full participation, यानी कि ये ऐसी सर्विसेज होनी चाहिए जिनको सब लोग अपनाएं भी और फिर आगे बढ़ के इसका इस्तेमाल करें, और साथ-साथ इतने पैसों में होनी चाहिए, यानी अफोर्डेबिलिटी इतनी होनी चाहिए कि जो देश उन सर्विसेज को दे रहा है वो भी अफोर्ड कर सकें, जिस कम्युनिटी को वो सर्विसेज मिल रही हैं वो भी अफोर्ड कर सकें या वो सर्विसेज का इस्तेमाल ले सकें। तो ये होती है Primary Health Care की डेफिनेशन। अगर हम बात करें कि जब एक लंबी डेफिनेशन आती है ना तो उसको कैसे याद करना है, तो मेरा तो एक ही तरीका होता है भाई, उसको टुकड़ों में बांट लो। तो टुकड़ों में बांटने के बाद ना वो कंठस्थ हो जाती है। इसको हम Primary Health Care की डेफिनेशन को चार टुकड़ों में बांटेंगे। पहला, Primary Health Care जो होती है वो एसेंशियल हेल्थ केयर होती है। सेकंड, उसको सभी के बीच एक्सेसिबल बनाना चाहिए। दो, तीसरा, वो एक्सेप्टेबल होनी चाहिए सभी के द्वारा उनके फुल पार्टिसिपेशन के थ्रू।
तीसरा पार्ट और चौथा पार्ट इतने पैसों में कि कम्युनिटी और कंट्री अफोर्ड कर सके, चार पार्ट। ठीक, तो ऐसे चार भागों में विभाजित करके अगर आप याद करोगे तो याद होगी। पहला कि ये एक एसेंशियल हेल्थ केयर होती है, दूसरा कि भाई इसको एक्सेसिबल सबके लिए होनी चाहिए, तीसरा एक्सेप्टेबल होनी चाहिए जिस बाय their full participation, और चौथा इतनी कॉस्ट में होनी चाहिए कि कंट्री और कम्युनिटी उसको अफोर्ड कर सके। समझ गए? एग्जाम्पल के तौर पे इनको ऐसे कैसे समझेंगे? फॉर एग्जाम्पल अगर तुम कोई आ, अगर अगर वैक्सीन्स ला रहे हो कोविड के लिए तो ना उसको एक्सेसिबल, एक्सेसिबल का मतलब सबको मिलनी चाहिए। एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल जैसे कि अभी हमने सुना कोविड नाइन्टीन के बारे में हम सुन रहे थे कि उसमें पोर्क का जिलेटिन होता है तो वो आ, कई लोग नहीं इस्तेमाल करना चाहते, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सब ऐसी चीज़ आनी चाहिए जो सब में एक्सेप्टेबल हो। ऐसा भी नहीं होना चाहिए पता चला कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन तुम दे रहे हो कि बहुत महंगी महंगी तुम साला पचास हज़ार की वैक्सीन ला के दोगे तो सब थोड़ी अफोर्ड कर सकते हैं। ना ही देश अफोर्ड कर सकता है कि सबको पचास हज़ार की वैक्सीन दे सके, ना ही कम्युनिटी के लोग हर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता। तो ऐसी वैक्सीन आनी चाहिए जो कि देश भी सबको फ्री में लगवा सके और लोग भी आराम से लगवा सके। तो इस तरह से याद कर सकते हो कि सबको मिलनी चाहिए, सबके बीच एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, सब और अफोर्डेबिलिटी भी उसकी होनी चाहिए। तो यही है primaryhealthcare कि ये एक एसेंशियल हेल्थ केयर है जो कि सबको मिलनी चाहिए, सबके बीच एक्सेप्टेबल होनी चाहिए उनके पूरे पार्टिसिपेशन के द्वारा, और इतने पैसों में होनी चाहिए कि देश और कम्युनिटी उसको अफोर्ड कर सके। समझ गए? तो ये तो हो गई भाई primaryhealthcare कब आई थी और उसकी डेफिनेशन क्या होती है। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही है, दो चीज़। एक होती है इसमें कि elements of primaryhealthcare क्या होते हैं, दो मुख्य चीज़ें हैं, एलिमेंट्स और फिर अगला आता है प्रिंसिपल्स। तो चार प्रिंसिपल्स हैं इसके और आठ एलिमेंट्स हैं इसके। इसको हम याद कैसे करेंगे कि भाई कितने, क्योंकि कंफ्यूजन होता है, कंफ्यूजन होता है, हम बोल देते हैं चार एलिमेंट्स हैं, आठ प्रिंसिपल्स हैं, हम बोल देते हैं कि भैया आठ प्रिंसिपल्स हैं, चार एलिमेंट्स हैं, नहीं हमको ऐसे याद करना है। हम कैसे याद करेंगे? ये है आपका एलिमेंट, ये है आपका प्रिंसिपल। तो एलिमेंट का जो ई है उस ई में एक और उल्टा ई जोड़ दो तो क्या आ जाएगा, आठ, यानी कि आठ आपके हो गए एलिमेंट्स। ऐसी प्रिंसिपल का जो पी है उसकी ऊपर वाली डंडी हटा दो तो ये उल्टा चार बन जाएगा, यानी कि चार आपके क्या हो गए, प्रिंसिपल्स। सिंपल, फिर से बताऊं, देखो एक है आपका एलिमेंट्स, एक है आपका प्रिंसिपल। तो ये जो एलिमेंट का ई है, इसमें एक और ई जोड़ दो तो बन गए आठ, तो आठ एलिमेंट्स। अब ये जो प्रिंसिपल का पी है, ये जो पी है इसमें से एक डंडी हटा दो तो क्या बन जाएगा, उल्टा चार, यानी कि चार। चार क्या हो गए आपके प्रिंसिपल्स। तो ऐसे याद कर सकते हो कि एलिमेंट्स आठ होते हैं, प्रिंसिपल चार होते हैं। ठीक, तो ये तो हो गया भाई एलिमेंट्स आठ हैं आपके पास, प्रिंसिपल चार हैं। अब वो आठ एलिमेंट्स क्या हैं? जो भी आप सर्विस दे रहे हो Primary Health Care के तहत, उनमें ये आठ चीज़ें होनी चाहिए। ये आठ चीज़ें कौन-कौन सी, कौन-कौन सी केयर आपको आठ देनी है? पहली तो एमसीएच केयर आपको देनी है, that is maternal and child health care आपको देनी है, इसमें फैमिली प्लानिंग भी इंक्लूडेड होता है। उसके अलावा आपको Primary Health Care के तहत एजुकेट करना है लोगों को जो हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं उनके बारे में और उसको कंट्रोल कैसे करेंगे इसके बारे में। उसके अलावा आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन, फूड और न्यूट्रिशन सप्लाई बना के रखनी है लोगों के लिए, तो फूड एंड न्यूट्रिशन याद रखना है। उसके अलावा आपको प्रमोट करना है सेफ ड्रिंकिंग वाटर को और बेसिक सैनिटेशन सर्विसेज को, साफ सुथरा पानी और सैनिटेशन सर्विसेज, यानी कि ओपन फील्ड डेफिकेशन वगैरह ये सब कुछ बंद कराना है और सैनिटरी लैट्रिन्स वगैरह बनाना है। इसके लिए क्या शुरू किया गया था? इसके लिए वो अपना स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया गया था ना, इसी के लिए किया गया था। तो ये तो हो गई हमारी कि भाई एमसीएच केयर दो, एजुकेट करो, फूड एंड न्यूट्रिशन प्रोवाइड करो, वाटर एंड सैनिटेशन प्रोवाइड करो। उसके अलावा अब डिजीजेस के बारे में बात करते हैं। तो अगर वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीजेज है ना, यानी कि इन्फेक्शियस डिजीजेज, उनके अगेंस्ट इम्यूनाइजेशन कराना है आपको Primary Health Care के तहत। उसके अलावा जो लोकली एंडेमिक डिजीजेज है ना, उनको आपको कंट्रोल करना है। अब ये लोकली एंडेमिक डिजीजेज में एक शब्द यूज हुआ आपका एंडेमिक। तो ये एंडेमिक का मतलब क्या होता है? हमने वैसे डिजीज ट्रांसमिशन वाले में पढ़ा है एंडेमिक, उसके बाद एपिडेमिक, उसके बाद पेंडेमिक। ये तीन शब्द आपको पता होने चाहिए। मतलब क्या होता है इनका? एंडेमिक का मतलब होता है मान लो कोई एक एरिया है तो उसमें हमने जितना सोचा है उतनी ही बीमारी मिल रही है। यानी कि अगर हमने सोचा है भाई जनवरी में एक पर्टिकुलर एरिया में मलेरिया के चार केसेस आते हैं, तो 2020 में भी जनवरी में मलेरिया के चार केसेस आए थे, और अगर 2021 में भी मलेरिया के चार ही केसेस आए, यानी कि डिजीज़ वहाँ पे एंडेमिक है, यानी कि जितना हमने सोचा था उतनी ही बीमारी मिल रही है। एपिडेमिक का मतलब क्या होता है? एपिडेमिक का मतलब साल 2021 में मलेरिया के 10 केसेस आ गए, यानी जितना हमने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा वो बीमारी मिलने लगी, दैट इज एपिडेमिक। पेंडेमिक क्या होता है?
यही कि बहुत ज़्यादा केसेस भी आ गए और बहुत सारे एरिया में भी वो ज़्यादा ज़्यादा केसेस आपको मिलने लगे, कॉन्टिनेंट के कॉन्टिनेंट सफ़र हो जाते हैं, जो कि हम किस में देख रहे हैं अभी, हम देख रहे हैं ये चीज़ कोविड नाइन्टीन में। तो pandemic, endemic, epidemic, pandemic. Endemic जितना हमने सोचा उतनी ही बीमारी, एपिडेमिक जितना हमने सोचा उससे कहीं ज़्यादा बीमारी, पेंडेमिक जितना हमने सोचा उससे कहीं ज़्यादा बीमारी और बहुत सारे लार्ज एरियाज या कॉन्टिनेंट्स को कवर कर दी। ठीक है, तो वापस आते हैं, लोकली एंडेमिक डिजीज अगर कोई है तो भाई साहब उसको कंट्रोल करना है, और जो कॉमन डिजीजेज होती हैं ना, सर्दी, खांसी, बुखार, दस्त, उल्टी दस्त, उनका ट्रीटमेंट भी अवेलेबल कराना है primaryhealthcare के तहत। इनके अलावा आपको एसेंशियल ड्रग्स भी अवेलेबल करानी है। तो आपको primaryhealthcare के तहत जो ज़रूरी ड्रग्स या ज़रूरी दवाइयाँ हैं वो भी उपलब्ध करानी है। तो ये हो गए आपके आठ एलिमेंट्स। एमसीएच केयर, एजुकेट करना, फूड एंड न्यूट्रिशन का ध्यान रखना, water and sanitation, vaccine preventable disease का इम्यूनाइजेशन, लोकली एंडेमिक डिजीज का कंट्रोल, कॉमन डिजीज का ट्रीटमेंट, एसेंशियल ड्रग्स प्रोवाइड कराना। अब याद कैसे करेंगे इनको? देखो आठ एलिमेंट्स है ना, तो कैसे करना, पहले तो ये चार याद कर लेना कि माँ और बच्चे को पढ़ाओ, खिलाओ और पिलाओ। माँ और बच्चे से क्या हो गया, मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ। पढ़ाओ से क्या हो गया, एजुकेशन। खिलाओ से क्या हो गया, फूड एंड न्यूट्रिशन। पिलाओ से क्या हो गया, वाटर एंड सैनिटेशन। तो ये तो हो गए आपके चार। फिर आता है अगले चार, दैट इज बीमारी को। अब बीमारी अलग-अलग तरीके की थी। तो पहला, अगर वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज है तो उसको इम्यूनाइज करो, अगर लोकली एंडेमिक डिजीज है तो उसको कंट्रोल करो, और अगर कॉमन डिजीज है तो उसको ट्रीट करो। ये हो गए आपके तीन। और अगर ट्रीटमेंट करना है तो उसके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी आपको, ड्रग्स की। तो ऐसे आप आठ याद कर सकते हो। याद हो गया? कैसे याद किया हमने? माँ और बच्चे को पढ़ाओ, खिलाओ और पिलाओ। पढ़ाओ से एजुकेशन हो गया, खिलाओ से फूड एंड न्यूट्रिशन हो गया, पिलाओ से वाटर एंड सैनिटेशन हो गया। माँ और बच्चे से क्या हो गया, एमसीएच केयर। उसके बाद बीमारी है अगर, यानी कि डिजीज है अगर, तो कौन सी, तो भाई अगर वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज है तो इम्यूनाइजेशन करो, अगर लोकली एंडेमिक डिजीज है तो कंट्रोल करो, और अगर कॉमन डिजीज है तो ट्रीटमेंट करो। ये हो गए बाकी तीन। और ट्रीटमेंट के लिए आपको ड्रग्स की ज़रूरत है। तो एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ याद हो गए। तो ऐसे आप elements of primaryhealthcare को भी याद कर सकते हो। ठीक, अब आता है आपका प्रिंसिपल्स। इनफैक्ट प्रिंसिपल्स को पिलर्स भी कहते हैं, एक एमसीक्यू मिला था, लेकिन मुख्यतः जो टर्म यूज होती है ना वो होती है principlesofprimaryhealthcare क्या है और कितने हैं। तो ये तो हमने याद कर लिया कि भाई जो प्रिंसिपल है वो कितने हैं। प्रिंसिपल जो हैं वो चार प्रिंसिपल्स हैं। वो चार प्रिंसिपल्स कौन-कौन से हैं? पहला है equitabledistribution. याद रखना ये स्पेलिंग, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, इक्विटेबल, ना कि इक्वल। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं लिखा है, equitabledistribution होता है, फर्क होता है दोनों में, ये हम समझेंगे। उसके बाद communityparticipation, intersectoralcoordination और appropriatetechnology, ये चार नाम आपको याद रखने हैं principlesofprimaryhealthcare में। वाइवा में, थ्योरी में बहुत जगह सवाल आते हैं इस पे, तो इनको याद कैसे करेंगे? बोलोगे सर चार ही तो हैं, याद तो हो जाते हैं, हो जाते हैं, तो आप बहुत बड़े इंसान हो, मुझे तो नहीं होते थे, तो मैंने तो इसका निमोनिक बना लिया था कि भाई कैसे प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल साहब जो है ना उनने अपनी खुद की ऐप शुरू की। कौन सी ऐप शुरू की? Equity dot com internet app. तो प्रिंसिपल साहब ने कौन सी ऐप शुरू की? Equity dot com internet app. तो इक्विटी से हो जाएगा equitabledistribution, कॉम से हो जाएगा communityparticipation, इंटरनेट के इंटर से हो जाएगा intersectoralcoordination और ऐप से हो जाएगा appropriatetechnology. तो ऐसे आप याद कर सकते हो चार प्रिंसिपल्स को, equitabledistribution, communityparticipation, intersectoralcoordination and appropriatetechnology. ठीक, तो ये तो हो गए आपके चार प्रिंसिपल्स। अब इन्हीं को समझते हैं, क्योंकि ना इन के अंदर भी कई बार आपको क्वेश्चन या उनके एग्जाम्पल्स पूछ लिए जाते हैं। तो सबसे पहली चीज equitabledistribution क्या होता है? equitabledistribution जो होता है ना, उसमें कहने का मतलब यह है कि जो हेल्थ सर्विसेज होती हैं वो सभी को मिलनी चाहिए, irrespective of the ability to pay. ऐसा नहीं कि रईस को ज़्यादा मिलनी चाहिए, गरीब को कम मिलनी चाहिए, जैसे कि अभी कोविड नाइन्टीन में होने वाला है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि रईस रईस को वैक्सीन लग गई, गरीबों को वैक्सीन नहीं लगी। नहीं, सबको लगनी चाहिए equally, irrespective of their ability to pay. ठीक, तो इसमें ना equitabledistribution में हमको दो चीज़ समझनी है। एक तो इसका एग्जाम्पल क्या है और क्यों है, दूसरा equitabledistribution. पहले हम समझते हैं इक्विटेबल का मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक मिडिल क्लास का लड़का है और एक बहुत गरीब लड़का है, दो लड़के हैं मेरे पास, मतलब मेरे पास नहीं, दो हैं, और फिर ना मेरे पास हज़ार रुपए थे देने के लिए, तो मैंने क्या किया, मैंने पाँच सौ रुपये दिए मिडिल क्लास के लड़के को, पाँच सौ रुपये दिए मैंने गरीब लड़के को। ठीक है, ये क्या हुआ? ये हुआ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। क्या रईस जो था या पैसे वाला जो था या मिडिल क्लास था उसको 500 की ज़रूरत थी? नहीं, गरीब को ज़्यादा ज़रूरत थी। अब दूसरी चीज़ मैंने क्या की, मैंने ये पहले वाले को सिर्फ 100 रुपये दिए, जबकि जो गरीब था उसको 900 रुपये दिए। तो ये कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ? जिसको ज़्यादा ज़रूरत थी उसको ज़्यादा दिया, जिसको कम ज़रूरत थी उसको कम दिया। That is actually equitabledistribution, not equal distribution. तो याद रखना, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन और equitabledistribution में फ़र्क होता है। बहुत प्यारी इमेज है, आपको हर जगह मिलेगी ये वाली। अब देखो, तीन, तीन बच्चे थे, तीनों को मैच देखना था, एक बाउंड्री वॉल थी। अब हुआ क्या, तीन डब्बे थे। अगर इक्वली तीनों बच्चों को हमने एक एक डब्बा दे दिया होता, एक दो तीन, तो होता क्या? क्या ये equitabledistribution होता? नहीं, ये इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। देखो, पहले का काम हो गया, दूसरे का काम हो गया, लेकिन तीसरे का तो काम नहीं हुआ, तो सबकी ज़रूरत पूरी नहीं हुई। इसको ज़रूरत ही नहीं थी डिब्बे की, इसको सिर्फ एक डिब्बे की ज़रूरत थी, इसको दो डिब्बों की ज़रूरत थी। तो हमने equitabledistribution किया। ये देखो, लंबे वाले को हमने एक भी डब्बा नहीं दिया, मीडियम साइज वाले को हमने एक डब्बा दिया, जिसकी छोटी हाइट थी उसको हमने दो डब्बे दिए। अब देखो, तीनों ही देख पा रहे हैं, तीनों ही खुश हैं। ये होता है equitabledistribution और ये किया था हमने इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। समझ गए? तीनों को जब एक एक दिया था। यही फर्क आपको समझना है, वाइवा में पूछा जाता है, डिफरेंस बताओ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन और equitabledistribution का, समझे? अब इसका एग्जाम्पल क्या है। अब मान लो कि ये पूरा का पूरा एक शहर है, ठीक है, ये शहर है आपका, ऐसे बनाते हैं अपन, ये पूरा का पूरा एक शहर, मान लो उज्जैन शहर है, उज्जैन शहर, उज्जैन डिस्ट्रिक्ट है, सॉरी। अब डिस्ट्रिक्ट में एक होगा अर्बन एरिया, एक होगा रूरल एरिया। अर्बन एरिया यानी गाँव, शहरी क्षेत्र, रूरल एरिया यानी गांव वाला क्षेत्र। ये बीच वाला स्क्वायर जो है ये शहरी क्षेत्र है और बाकी पेरीफेरी में पूरा गांव वाला क्षेत्र है। अब शहर में क्या किया सरकार ने, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल खोल दिया बड़ा सा, ठीक है। क्यों ज़्यादा हॉस्पिटल और क्यों नहीं खोले? क्योंकि खूब सारे प्राइवेट हॉस्पिटल होंगे। फॉर एग्जांपल किसी भी शहर को ले लो, आ, अपोलो प्राइवेट हॉस्पिटल में अपोलो, अपोलो की इच्छा होगी तो कहाँ खोलेगा? गाँव में कि शहर में? शहर में खोलेगा। सीएचएल को हॉस्पिटल खोलना है गांव में खोलेगा, शहर में? शहर में खोला उसने। मेदांता को हॉस्पिटल खोलना है कहाँ खोलेगा, गांव में कि शहर में? शहर में। तो कितने बड़े बड़े हॉस्पिटल होगा शहर में, शहर के लोगों को कोई कमी नहीं है, पैसे नहीं है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चले जाओ, और अगर पैसे हैं आपके पास तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स चले जाओ, ठीक है।
अब ये गांव वालों का क्या, अभी अपोलो सी एच एल और मेदांता तो गए नहीं गांव में। अब सरकार के पास और भी चीज़ें थी खोलने के लिए। उनके पास थे community health centre that is सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, primary health centre that is प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सब हेल्थ सेंटर दैट इज उप स्वास्थ्य केंद्र, आंगनवाड़ी सेंटर। तो ये सारे सेंटर्स थे। तो उन्होंने क्या किया, ये जो गांव वाला एरिया था ना, इनको अलग-अलग ब्लॉक्स में बांट दिया। ये हो गया एक ब्लॉक, ये हो गया दूसरा ब्लॉक, एक ब्लॉक हो गया, दूसरा ब्लॉक हो गया, तीसरा ब्लॉक हो गया, चौथा ब्लॉक। गांव को इनने अलग-अलग ब्लॉक में बांट दिया और हर ब्लॉक में इन्होंने क्या खोल दी, एक सी एच सी खोल दी। एक सी एच सी उन्होंने हर ब्लॉक में खोल दी। एक्चुअली ये जो ब्लॉक है ना, ये पॉपुलेशन वाइज डिवाइड होते हैं। तो उन्होंने अस्सी हज़ार से एक सौ बीस, एक लाख बीस हज़ार के बीच एक सी एच सी यानी एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र वहाँ पे खोल दिया। गांव का बड़ा अस्पताल जिसको कहते हैं हम। अब अभी भी इन्होंने, उनके पास पी एच सी था तो सी एच सी तो इन्होंने खोल दिए, अब इनको पी एच सी भी खोलना था तो इन्होंने क्या किया, अब ये तो बड़े-बड़े, अब और अंदर थोड़ा सा घुसेंगे तो उन्होंने यही जो एक ब्लॉक है इनको चार भागों में विभाजित किया और हर ब्लॉक पे एक पीएचसी खोल दी, हर ब्लॉक पे एक पीएचसी भी खोल दी, हर ब्लॉक पे एक पीएचसी खोल दी इन्होंने। बढ़िया, और ज़्यादा सुविधाएं मिल गई गांव वालों को, क्योंकि प्राइवेट वाले तो गए नहीं थे तो सरकार को ही खोलना था, तो अपनी हेल्थ सर्विसेज ऐसे दे रही है। अब इन्होंने क्या किया, अब इन्होंने बोला कि और छोटे अस्पताल भी हमको खोलने हैं, तो ये जो हमने सीएचसी का चार टुकड़े किए थे ना पीएचसी वाले, अब ना इनने हर पीएचसी के तहत भी एक एक सब सेंटर खोल दिया। कैसे, इन्होंने एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तो हर पीएचसी के तहत उन्होंने छः सब सेंटर खोल दिए। और भी ऐसे छोटे-छोटे पूरे हिस्से हो जाएंगे सबके, तो सब सेंटर भी खोलने थे तो उन्होंने सब सेंटर भी खोल दिए, तीन से चार गांव में एक सब सेंटर खोल दिया। उसके अलावा इनने क्या किया, ये जो ब्लॉक है ये किन से बना हुआ है, ये बना हुआ है ढेर सारे गांव मिला के एक बड़ा सा ब्लॉक बनता है। तो ये बहुत सारे गांव थे, गांव थे, गांव थे, गांव थे, तो उन्होंने क्या किया, हर गांव में एक आंगनवाड़ी सेंटर भी खोल दिया, हर गांव में एक आंगनवाड़ी सेंटर भी खोल दिया। इस तरह से क्या किया कि सरकार ने CHC, PHC, sub centre, anganwadi centre periphery को दे दिया। क्यों? क्योंकि सेंटर में, दैट इज शहर में तो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल भी था, प्राइवेट हॉस्पिटल भी इतने सारे थे, इनफैक्ट कुछ अर्बन पीएचसी, सीएचसी भी खोल दी, लेकिन ज़्यादातर ज़रूरत किसको थी, तो ज़्यादा ज़रूरत थी रूरल वालों को, तो उन्होंने ये सारी चीज़ें रूरल वालों को दे दी। कम ज़रूरत थी अर्बन वालों को, क्योंकि अर्बन वालों के पास private hospital, nursing homes, dispensaries, private practitioner थे, तो इन्होंने क्या किया, एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और कुछ सीएचसी, अर्बन सीएचसी और पीएचसी खोल दी अर्बन में, क्योंकि इनको कम ज़रूरत थी। तो that is actually equitabledistribution जो सरकार ने किया, that is Shifting centres of health care system from cities to rural areas. आपको कहीं देखा है क्या गांव में, शहर में घूमते हो, अरे ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, ये प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, बहुत कम मिलते हैं। तो ये है आपका हेल्थ केयर डिलीवरी जो सरकार ने की है। ये दिख रहा है आपको, ये अलग-अलग ब्लॉक्स हो गए, हर ब्लॉक में एक सीएचसी खोल दिया, उसके बाद हर सीएचसी के तहत चार पीएचसी रख दी उन्होंने, फिर हर पीएचसी के तहत छः सब सेंटर्स रख दिए उन्होंने, उसके बाद हर गांव में एक आंगनवाड़ी इन्होंने खोल दी। ठीक है, पॉपुलेशन वाइज भी हम आगे पढ़ेंगे वैसे कि, कि एक सीएचसी जो होती है अस्सी लाख अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार, एक पीएचसी जो होती है बीस हज़ार से तीस हज़ार, एक सब सेंटर जो होता है वो करीब तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन में होता है। तो समझ में आया equitabledistribution क्या होता है? equitabledistribution होता है जिसको ज़्यादा ज़रूरत है उसको ज़्यादा दिया, जिसको कम ज़रूरत है उसको कम दिया। Equitable distribution is not equal distribution. समझ गए? तो ये दो चीज़ समझ लेना, equitabledistribution क्या होता है और उसके एग्जाम्पल को कैसे सरकार ने किया। ठीक, अब अगला आता है communityparticipation. communityparticipation क्या होता है कि जो primaryhealthcare आप दे रहे हो ना, उसको देने के लिए आपको कम्युनिटी से ही लोगों को उठाना पड़ेगा, जिससे वो ही सर्विसेज की प्लानिंग करें, वो ही उन सर्विसेज को इम्प्लीमेंट करें, यानी कि लोगों को दें और उसको मेंटेन करें हेल्थ सर्विसेज को। तो कम्युनिटी से ही इंसान को उठाओ, उसको ट्रेन करो हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए और उसी के द्वारा आप सर्विसेज को दिलवाओ और मेंटेन करवाओ। इसके सबसे अच्छे एग्जाम्पल हैं विलेज हेल्थ गाइड, ये हम पढ़ेंगे आगे हेल्थ केयर डिलीवरी सर्विसेज में। विलेज हेल्थ गाइड उसी गांव से उठाते हैं, या फिर ASHA, ASHA stands for accredited social health activist. तो आशा, ये है आशा आपकी, तो उसी गांव से उठाओ और उसी गांव में काम कराओ। आंगनवाड़ी वर्कर, आपने हर गांव में आंगनवाड़ी सेंटर खोले हैं, तो ये आंगनवाड़ी वर्कर्स जो हैं उसी गांव से उठाओ, उनको ट्रेनिंग दो और उसी आंगनवाड़ी सेंटर में उनका प्लेसमेंट कर दो। उसके अलावा चाइना में बेयरफुट डॉक्टर्स भी चलते थे। उसके अलावा T B A stand for train birth attendants, ये जो लोकल दाइज होती थी ना वहीं गाँव की, वहीं से हमने उनको उठाया, ट्रेनिंग दी, ट्रेन बर्थ अटेंडेंट्स। तो ये आपके कुछ एग्जाम्पल है communityparticipation के कि कम्युनिटी से ही उठाया, ट्रेनिंग दी और वहीं काम कर रहे हैं। ये मैंने फोटोज़ क्यों डाली आशा और आंगनवाड़ी वर्कर्स की, क्यों? क्योंकि याद रखना आपको कभी प्रैक्टिकली काम आएगा, एटलीस्ट एमपी में ना कलर कोडिंग होती है। ये जो आशा होती है ना, ये आपको हमेशा पर्पल कलर के कपड़ों में या साड़ी पहने दिखेंगी। ये जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता होती है ना, ये, ये या तो पिंक या तो रेडिश या तो ऑरेंजिश कलर के साड़ी में आपको दिखेंगी। इनफैक्ट एक और कलर कोडिंग आपको गांव साइड दिखेंगी, that is जो एएनएम होती हैं, that is auxiliary nurse midwife, ये आपको हमेशा ग्रीन सूट या ग्रीन साड़ी में दिखेंगी। तो ये आपको डिफ्रेंशिएट करते आना चाहिए जब आप गांव में जाओ कि कौन आशा है। आशा आपको ज़्यादातर पर्पल में मिलेंगी। कौन आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता ज़्यादातर आपको पिंक, ऑरेंज या रेडिश में मिलेंगी। और कौन एएनएम है, एएनएम ज़्यादातर आपको ग्रीन कलर की साड़ी या सूट में मिलेंगी। तो ये एक एडिशनल जानकारी, एटलीस्ट एमपी में तो ये कलर कोडिंग यूज़ होती है इंडिया के एमपी में, ये तो मुझे पता है। ठीक, ये हो गया communityparticipation. उसके बाद आता है intersectoralcoordination. Intersectoralcoordination क्या है भाई? हेल्थ सेक्टर के थ्रू तो हम सर्विसेज दे ही रहे हैं, इसके अलावा हम दूसरे सेक्टर्स का भी को भी इन्वॉल्व करते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर सेक्टर की भाई किसानी वाले सेक्टर को भी ले लिया, एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर को भी कि भाई जानवरों से रिलेटेड जो सेक्टर होते हैं पालन पोषण करने वाले उनको भी ले लिया, इंडस्ट्रियल सेक्टर को ले लिया, एजुकेशनल सेक्टर को ले लिया, हाउसिंग डिपार्टमेंट को, इन सबको इन्वॉल्व कर लो हेल्थ सर्विसेज देने में। क्यों ऐसा क्यों किया हमने? क्यों? क्योंकि ना डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज ना हो। डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज का मतलब ऐसा ना हो कि एक हेल्थ सेक्टर वही सर्विसेज या वही जानकारी प्रोवाइड कर रहा है जो आपका हेल्थ सेक्टर प्रोवाइड कर रहा है। तो इससे बचने के लिए हमने intersectoralcoordination किया। फॉर एग्जांपल एजुकेशन, जो स्कूल हैं, हो सकता है स्कूल में भी आपको खान पान से रिलेटेड वही सारी चीज़ें बताई जा रही हों, हाइजीन से रिलेटेड वही सारी चीज़ें सिखाई जा रही हों जो आप हॉस्पिटल में सिखा रहे हो। तो भाई डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज तो हो रहा है। फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर, किसान वगैरह हैं, सरपंच वगैरह जो किसान रहते हैं वो आपको खाने आने से रिलेटेड, फूड और न्यूट्रिशन से रिलेटेड वही सारी चीज़ें सिखा रहे हो जो आपको हॉस्पिटल में सिखाई जा रही हैं। फिर डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज हो रहे हैं। हाउसिंग डिपार्टमेंट, जो पीडब्ल्यूडी वाले होते हैं, हो सकता है आपको हाउसिंग से रिलेटेड वही सारी सैनिटेशन वगैरह से रिलेटेड वही सारी चीज़ें सिखा रहे हों जो आपका हॉस्पिटल में हम सिखा रहे हैं। तो हो क्या रहा है, डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज हो रही हैं। तो हमने क्या किया, हमने इन सारे डिपार्टमेंट्स को हेल्थ सेक्टर के साथ मिल के काम करने को राजी कर लिया। That is integration of health services. इसका बहुत प्यारा एग्जांपल है ना, गांव में आप जाओगे पीएचसी सीएचसी में तो वहां पे बनती है रोगी कल्याण समिति। इसमें ना अलग अलग सेक्टर के लोग इसके मेंबर होते हैं। पहला तो भाई साहब वहाँ के जो मेडिकल ऑफिसर होते हैं यानी कि डॉक्टर, उसको रख लिया। फिर जो वहाँ के स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं तो उनको भी रख लिया, तो हमने एजुकेशन सेक्टर वाले को भी रख लिया। फिर वहाँ जो पीडब्ल्यूडी वाले होते हैं उनको भी हमने रख लिया, तो हाउसिंग डिपार्टमेंट वाले को भी रख लिया। फिर जो सरपंच होते हैं यानी कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वाले को भी हमने रख लिया। ये सब लोग मिल के ना हेल्थ केयर सर्विसेज की प्लानिंग करते हैं जिससे कि डुप्लीकेशन ऑफ सर्विसेज ना हो। सिंपल।
समझ गए? तो रोगी कल्याण समिति आपको intersectoralcoordination के लिए याद रखनी है, ठीक। अब अगला आता है बहुत important, that is appropriatetechnology. Appropriatetechnology मतलब कि जो हेल्थ सर्विसेज आप दे रहे हो वो ना, याद है हमने primaryhealthcare की डेफिनेशन में जो चीजें पढ़ी थी वो सब यहाँ आ जाएंगी। पहली चीज, लोगों की जरूरतों के हिसाब से वो सर्विसेज होनी चाहिए, तभी वो उसको अडॉप्ट कर पाएंगे, याद है वहां हमने पढ़ा था। उसके बाद एक्सेप्टेबल होनी चाहिए उनमें, जो सर्विसेज आप दे रहे हो वो, वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो उसको यूज कैसे करेंगे, तो एक्सेप्टेबल होनी चाहिए और मेंटेन कर सकें उसको समय समय पे, यानी कि इतनी कीमत की होनी चाहिए कि भाई वो लोग उसका इस्तेमाल समय समय पे कर सकें और रिसोर्सेज का सही ढंग से इस्तेमाल हो सके। ऐसा ना हो बहुत महंगी चीज़ दे दी आपने तो उसको वो कर ही नहीं पा रहे हैं। इसके एग्जाम्पल्स के तौर पे इसमें ना appropriatetechnology में ये सब चीज़ें जो पढ़ी ना, एक्चुअली आप कर क्या रहे हो, आप लोगों का स्वास्थ्य उनके ही हाथ में सौंप रहे हो कि भाई आप देख लो, आपके हिसाब से ही हमने सारी चीज़ें बनाई हैं, अब आप इसका इस्तेमाल करो। एग्जाम्पल के तौर पे ORS बहुत अच्छा एग्जाम्पल है appropriatetechnology का। फॉर एग्जाम्पल डायरिया आयरिया किसी को हो रहा है खूब, तो आप क्या बोलोगे, भाई आप जाओ आ, करीब 50 किलोमीटर दूर हॉस्पिटल है, वहाँ जाओ और जाके आईवी लगवाओ, एक नंबर सही हो जाओगे। क्या आप ये बोलोगे या आप बोलोगे कि भाई साहब ये लो ORS, पानी उबालो, एक लीटर पानी उबालो, उसमें ये सैशे डालो, दिन भर बैठ के ये पियो, सही हो जाएगा। क्या था? अफोर्डेबल, एक्सेप्टेबल, अडॉप्टेबल, कौन सा है, ORS की आईवी? बट ऑब्वियसली ORS। तो that is appropriatetechnology for them. For example Shakir's tape बहुत प्यारी चीज़ है, ये तो आपका ORS हो गया है ना। अगली चीज़ आ गई आपकी शाकिर्स टेप। शाकिर्स टेप क्यों यूज करते हैं? मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस के लिए। बच्चों, बच्चे कोई माल नरिश तो नहीं हो रहा है, ये सब चीज़ चेक करने के लिए आंगनवाड़ी में आशा के पास आपको MUAC मिल जाएगा। उनको कुछ नहीं करना है, उनको मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस यानी कि ऊपर की बाह में ये टेप पूरा डालना है और देखना है कि ये जो गैप है इसके बीच में ये लाल वाला आ रहा है कि ये पीला वाला आ रहा है कि ये हरा वाला आ रहा है। हरा वाला आ रहा है तो सही है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं। लाल वाला आ रहा है तो भैया माल न्यूट्रिशन हो गया है। पीला वाला आ रहा है तो भाई साहब माल न्यूट्रिशन की तरफ जा रहा है। ये हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में अच्छे से कि शाकिर्स टेप क्या होता है, ये तीन जो डिवाइड किए गए हैं वो किन किन बेसिस पे डिवाइड किए गए हैं। तो लेकिन शाकिर्स टेप बहुत अच्छी चीज़ है मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस, या पीएम की तरफ तो नहीं जा रहा, या सैम की तरफ यानी कि प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन की तरफ तो नहीं जा रहा, या सिवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन की तरफ तो नहीं जा रहा बच्चा, उसको चेक करने के लिए।
क्या किया हमने? कोई बड़े बड़े इन्वेस्टिगेशन किए? नहीं। क्या हमने कोई बहुत भारी प्रक्रिया की? नहीं। बस इस टेप को लिया, बाह में बांध दिया और फिर इस दोनों सेंटीमीटर, ये दोनों एरो के बीच में जो कलर आया उसके हिसाब से हमने बता दिया कि भाई क्या है। एकदम सी, सिंपल सीधी, affordable, acceptable, adaptable, that's why it is appropriatetechnology. अब जो ये आशा कार्यकर्ता होते हैं या ए एन एम होती हैं, उनसे आप पूछो भैया वैक्सीन ठीक है कि नहीं है, आप टीकाकरण कर रहे हो तो, तो बोलेंगे वैक्सीन ठीक है। किसके बेसिस पे बता रहे हो आप? हम बता रहे हैं ये वीवीएम के बेसिस पे। ये होता है वीवीएम। हमने वीवीएम पे अलग वीडियो बनाया हुआ है, आप इम्यूनाइजेशन वाले चैप्टर में देख सकते हो। वीवीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? वीवीएम का फुल फॉर्म होता है वैक्सीन वाइल मॉनिटर। ये ना इसमें ये जो स्क्वायर शेप है ना, ये टेम्परेचर वाला होता है कि अगर टेम्परेचर सेंसिटिव मटेरियल है, ज़्यादा टेम्परेचर दो से आठ डिग्री टेम्परेचर से ज़्यादा अगर ये एक्सपोज हो जाता है तो ये कलर चेंज कर देता है। तो ये दो जो हैं स्टेज वन स्टेज टू इसमें यूज़ कर सकते हो, स्टेज थ्री स्टेज फोर में यूज़ नहीं कर सकते हो। बहुत ईजिली बता देंगे ए एन एम आपको। क्या बहुत रॉकेट साइंस थी? नहीं, बहुत सिंपल सी टेक्नोलॉजी है। That's why it is adoptable, acceptable and affordable. समझ गए? ऐसे ही ग्रोथ चार्ट, ग्रोथ चार्ट भी आपको आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पास, हर किसी के पास ये ग्रोथ चार्ट मिल जाएगा, जो कि एमसीपी कार्ड में आपको मिल जाएगा, that is maternal and child protection card में ग्रोथ चार्ट होता है। कुछ नहीं, आ, ये कैसा चार्ट होता है? ये होता है आपका वेट इज टू एज वाला चार्ट। वेट लेते हैं इसमें और एज के हिसाब से देखते हैं कि भाई सही चल रहा है कि नहीं। अगर तो वेट इज टू एज वाला रहता है तो अगर ये ग्रीन में चल रहा है यानी कि बढ़िया है, अगर ये येलो में आ रहा है यानी कि टेंशन वाली बात है, और रेड में आ गया यानी कि भैया ये पीएम या सैम की तरफ जा रहा है। बहुत सिंपल है, हर कोई यूज़ कर सकता है ग्रोथ चार्ट, यानी कि अडॉप्टेबल है, एक्सेप्टेबल है, अफोर्डेबल है। ऐसे ही बहुत सारे होते हैं। बायोगैस प्लांट लगवा दो आप, स्टैंड पाइप, ये स्टैंड पाइप एक्चुअली गांव वगैरह में यूज़ होता है पीने के पानी के लिए, इसको आप गूगल करोगे तो आपको मिल जाएगा, ऐसा ज़मीन पे लगा रहता है। तो ये सारे appropriatetechnology के आपको एग्जाम्पल्स हैं और वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है, टेबल में ये सारी चीज़ें रखी जाती हैं, बोलते हैं बताओ इसमें से appropriatetechnology का एग्जाम्पल क्या है। सबसे पहले ओ आर एस उठा लो, बेस्ट है। शाकिर्स टेप भी उठा सकते हो, ग्रोथ चार्ट भी उठा सकते हो, वैक्सीन भी उठा के बोल सकते हो, इसका जो वी वी एम है सबसे ज़्यादा वो ओ आर एस को ही एक्सपेक्ट करते हैं कि इसको आप बोलो, ठीक। तो ये हो गया आपका appropriatetechnology, इसके एग्जाम्पल्स याद रखना बहुत पूछे जाते हैं। तो ये तो हो गया आपका कि भाई primaryhealthcare कब आया था, क्या डेफिनेशन होती है, क्या एलिमेंट्स हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं। फिर थोड़ी सी चीज़ें एक ना एमसीक्यू मुझे मिला था कि भाई broad principles of primary health care क्या है। ब्रॉड प्रिंसिपल, इनने क्या किया, थोड़ी सी होशियारी की थी और कुछ नहीं है, वही चार प्रिंसिपल्स। सोशल इक्विटी, ये वही equitabledistribution वाला। उसके अलावा intersectoralcoordination तो हमारे पास था ही, तो intersectoralcoordination है ही। अब ना इन्होंने थोड़ा सा घुमाओ, नेशनल कवरेज इन्होंने बोल दिया। नेशनल कवरेज क्या था एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये नेशनल कवरेज कुछ नहीं, ये communityparticipation का ही हिस्सा था। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे उतने ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज होगा। सेल्फ रिलायंस क्या था, ये उसी का के तहत था, appropriatetechnology के तहत ही ना, कि वो लोग खुद ही मेंटेन कर सकें, खुद ही अफोर्ड कर सकें, तो appropriatetechnology के तहत था। तो ब्रॉड प्रिंसिपल में इन्होंने ये बोल दिया, लेकिन आपको समझ गए हो अगर तो आप इसको सही लगा सकते हो, ठीक। उसके अलावा एक और एक नया कंसेप्ट जो आया है, that is quality inquiry. Quality inquiry ना एक नया कंसेप्ट है primaryhealthcare में, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। हमको ना बहुत दूर दूर की सोच के एडवांस डिसीजन नहीं लेने हैं, हमको ना उसी वक्त देखना है कि कैसे उस चीज़ को ठीक किया जा सकता है, उस पर सवाल पूछने, नए इंटरप्रिटेशंस पे सवाल पूछने हैं कि भाई इस प्रॉब्लम को अभी कैसे ठीक करना है। फ्यूचर का नहीं सोचना बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी आएगी, ये होगा वो होगा, नहीं, हमको ऑन द स्पॉट नया इंटरप्रिटेशन बताओ, उस पर सवाल पूछो। लंबे लंबे एडवांस डिसीजन हमको नहीं लेने, दैट इज आपका क्वालिटी इंक्वायरी। ठीक ठीक। तो अगर हम बात करें सवाल की, तो ना primaryhealthcare जो है ये आपका स्टार क्वेश्चन है। स्टार क्वेश्चन क्यों? क्योंकि ये आपसे थ्योरी में भी पूछा जाएगा, ये आपसे वाइवा में भी पूछा जाएगा, वाइवा में थ्योरी वाइवा में भी पूछा जाएगा, प्रैक्टिकल वाइवा में भी पूछा जाएगा, हर जगह primaryhealthcare पे सवाल है। तो ना जैसे कि लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है इस पे कि डिफाइन करो primaryhealthcare को, इसके एलिमेंट्स बताओ, प्रिंसिपल्स विथ एग्जांपल समझाओ, तो बताओ भाई साहब। शॉर्ट नोट हो जाता है या तो elements of primaryhealthcare पे या तो principlesofprimaryhealthcare पे। वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है आपको कि भाई, अ, इन्यूमरेट करो प्रिंसिपल्स या इन्यूमरेट करो आप एलिमेंट्स को। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको primaryhealthcare पे आते हैं। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो ये तो आपको फेल कराने वाला क्वेश्चन है वाइवा में कि primaryhealthcare की डेफिनेशन बताओ, ये पूछा जाता है। अगली चीज़ वाइवा में पूछा जाता है कौन सी कॉन्फ्रेंस और कब हुई थी जिसमें primaryhealthcare टर्म आई थी। फिर वाइवा में आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि भाई एलिमेंट्स बताओ कितने हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई ये आठ एलिमेंट्स हैं और उनके कौन-कौन से नाम हैं। वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई प्रिंसिपल्स बताओ कितने हैं और कौन-कौन से हैं, तो ये आपको बनना चाहिए। उसके बाद ना एक एक चीज़ पे एग्जाम्पल, equitabledistribution बताओ क्या होता है, इक्वल और इक्विटेबल में डिफरेंस, और एग्जाम्पल बताओ इक्विटेबल का। communityparticipation का एग्जाम्पल आपसे वाइवा में पूछा जाता है तो आपसे बनना चाहिए। उसके बाद intersectoralcoordination वाइवा में आपसे बोलते हैं समझाओ, और इसमें बोला जाता है क्यों किया जाता है, तो सामने वाला सुनना चाहता है डुप्लीकेशन ऑफ एक्टिविटीज ना हो ये।
उसके बाद आता है appropriatetechnology. भाई साहब प्रैक्टिकल वाइवा में तो ये पूछा ही जाता है कि भाई टेबल में से appropriatetechnology का एग्जाम्पल उठा दो, तो आपको सबसे पहले तो ओ आर एस उठाना है, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं appropriatetechnology के, ठीक। अब अगर हम बात करें वेरियस पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज की, जो कि आजकल थ्योरी में भी आपको एमसीक्यूज आते हैं, तो एमसीक्यूज क्या-क्या आ सकते हैं, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो आपको एक एमसीक्यू तो सीधा-सीधा इस पे आ जाता है कि ऑल एक्सेप्ट वाला, ये सभी elements of primaryhealthcare हैं एक्सेप्ट, तो आपको एजुकेशन पे भी आया हुआ है, वाटर एंड सैनिटेशन पे भी आया हुआ है, वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ की जगह इन्फेक्शियस डिजीज़ उन्होंने टर्म यूज़ कर लिया था, इम्यूनाइजेशन उस पर भी आया है, लोकली एंडेमिक डिजीज़ का कंट्रोल पे भी आया है, एसेंशियल ड्रग्स पे भी आया हुआ है, प्रिंसिपल्स पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि भाई इनमें से ऑल एक्सेप्ट, तो ये भी आपको एमसीक्यूज के लिए याद होने चाहिए इनके नाम। equitabledistribution के एग्जाम्पल पे आपको एमसीक्यू आया हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई कैसे गवर्नमेंट ने अपने हेल्थ केयर सेंटर्स गांव की तरफ शिफ्ट किए शहर से। उसके अलावा आपको एमसीक्यू आया हुआ है appropriatetechnology के एग्जाम्पल पे आपको एमसीक्यू आया हुआ है, तो ओआरएस भी एक बार आया है, शार्क स्टेप पे भी आया है और स्टैंड पाइप पे भी आया है, तो ये भी आपको याद होनी चाहिए। फिर एक एमसीक्यू आपको ये भी मेरे को मिला था कि भाई ब्रॉड प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, तो ये पता होना चाहिए, और qualitative inquiry. In fact actually MCQ ये आया था कि नया कंसेप्ट क्या है, अ, primaryhealthcare में, तो दैट इज क्वालिटेटिव इंक्वायरी। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको primaryhealthcare में पता ही होनी चाहिए। Thank you.